दुकाटी के पॉट्पोलियों में कई बाइक हैं उनमें से एंट्री बाइक से लेकर करके मल्टी श्राड़ तक शामीन है जी हाँ वही मल्टी श्राड़ जो 2003 में पहली बार लॉंच होने के बाद सब्सक्राइब करके मल्टी श्राड़ में कई बाइक लॉंच हुए कई वरियंट आएं कई अफगेड आए लेकिन जो सबसे जो लेटिस मॉड़र है वह है 1260 कि बारें बताने से पहले मैं आपको जाता है क्या मटी श्राड़ इटालीन हो वर्ट से जिसका मतलब होता है मैंने रोड्स यानि एक हैसी भाइड जिससे आप किसी वी रास्ते में जा सकें रोड्ड हो ऑफ रोड हो तूरिंग करना हो या फीर आपको एक्स्क्रीम ऑफ रो और इसका एक टॉप मॉड़र पाइक पिक उसे कीमते करीब साढ़े 21 लाख रुप्य है मल्टिशादा 1260 मल्टिशादा स्रीव में इस तरह से नई बाइक है नई इस माहिने में किसने इंजिन स्विंग आप यहां तरी कई सारी ने फीचर आइड किये गये हैं और दूसरी बात एब बाइक मुझोदा बाइक 200 की जग है लेगे मल्टिशादा 1260 की लुक पसाई के बारे बात करें तो इसमें और 12 में पुछ ज्यादा बदाओं नहीं है लेकिन कई छोटे-छोटे बदाओं किये गये हैं उनमें जो पहला बदाओं है वह इसका साइड पैनल पहले 12 में थोड़ा सा बहुत की तरफता अब इसमें करें तका गया है और दोसे बाद 1260 में एक मेया कलर पॉप्शन दिया क्या है जोप के सामने है वह है वेलकेनिक क्रेंट में पूरी तरह से निया इंजन है और इस इंजन की जो खासियत है वह है कि लो और में इंजन इसमोचली काम करती है क्योंकि एंजन आपको 3000 आर्पियम पर 85% टॉर्क प्रोड्यूस करती है इंजन के अबसिटी है 1262 CC पावर और्पूट 158 BHP तॉर्क 129 Nm वह भी 7500 आर्पियम पर दूसरी बात इंजन डीपिटी टेक्नोजी पर काम करती है और इसमें 6-speed गेर दिया गया है तूरिंग के दौर्ण आपको बेहतर स्टेबिलिटी मिले इसके लिए जो इसका विल्बेस है उसकी लंबाई को थोड़ा सा बढ़ाया गया है 1260 में यानि जो मुझदा बाइक है उसमें आपको 1585 mm विल्बेस मिलता है जबकि जो पुराना वाज़ान है यानि जो 1200 है उसमें आपको 1530 mm विल्बेस मिलता है यानि इसमें आपको 55 mm विल्बेस जादा मिलता है वीबे बढ़ाने के लिए कमाटी ने क्या किया जो का सुविंगा हम है उसकी जो लंबाई है उसको तुछासा बढ़ाया है सुविंगाम के साथ जो प्रूं작 का घ्योमेटिकल है उसमें भी तुरूसा कमी ने बड़ाओ किया है मल्टी साटर 1260 का जो यूजर इंटरफेस है उपुरी तरह से नया है और दूसरी बात इस इंटरफेस को एक्सेस करना अब पहले के मुकाबले काफी इजी हो गया है और इसके लिए यहाँ पर एक बटन दिया गया जिसके सहरे आप इस इंटरफेस को एक्सेस कर सकते हैं और इसमें दो नये फीचर को आइड़ाउन किया गया पहला है इजी सिप्टर और दूसरा है रियर टायर कैलीरेसन रियर कैलिवेसन का मतलब है अगर आपने अस्टेंडर टायर के मुकाबले थोड़ा सा वाज़े टायर लगाया है तो उसको कैलिवरेट कैसे करेंगे उसके लि झाल झाल